एक और video Sony M four users के लिए मैं लेके आया हूँ। आज का जो वीडियो आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ फोकस से रिलेटेड। फोकस जब हम फेस एंड आई को सिलेक्ट करते हैं या फिर फेस आई के क्या क्या फोकस के ऑप्शन देखने को मिलते हैं, इसी बारे में ये वीडियो है। मेन्यू बटन को प्रेस करके आपको फोकस में चले जाना है, फोकस वाले सेटिंग्स में, और वहाँ पे जाने के बाद आपको जाना है फेस आई ए एफ में कि जब भी हम फेस आई ए एफ में जाते हैं या फिर हमें किसी का आई या फिर फेस को ट्रैक करना होता है, क्या क्या ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं। सबसे पहला ऑप्शन ये है कि अगर आप किसी का फेस या आई को प्रायोरिटी को लेकर सेलेक्ट करना चाहते हैं, ऑन करना चाहते हो, तो इस पहले वाले सेटिंग से ऑन और ऑफ कर सकते हो। दूसरा जो फोकस का सेटिंग्स है कि आप आई या फेस को फोकस करना चाहते हो बट सब्जेक्ट को आपको क्या सेलेक्ट करना, तो यहाँ पे देखिए ह्यूमन का ऑप्शन है, एनिमल है और वर्ड का ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ से आप कस्टम करके किसी एक को भी सिलेक्ट कर सकते हो। तीसरा जो हमारे पास ऑप्शन है सब्जेक्ट सेलेक्ट सेटिंग। अब देखिए सब्जेक्ट सेलेक्ट सेटिंग्स में क्या होता है कि अगर आप अंदर से कस्टम वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर रखे हो, मीन्स अगर आपने सिर्फ ह्यूमन को कर रखा है तो आपका कैमरा सिर्फ ह्यूमन को ही डिटेक्ट करेगा, अगर आपने एनिमल को कर रखा है तो एनिमल को भी डिटेक्ट करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए हुए हैं जो कैपेबल है कैमरे में, ह्यूमन, एनिमल और वर्ड। अगर आपने कस्टम यहाँ से तीनों को सिलेक्ट कर रखा है तो कैमरा जिसे भी देखेगा इन तीनों में से वो उसको आई पे फोकस करने लगेगा। ये कस्टम ऑप्शन है। या फिर आप दूसरे वाले सेटिंग से भी आप सिंगल भी सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद जो अगला सेटिंग्स है यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि राइट लेफ्ट आई सेलेक्ट। जब भी आप किसी सब्जेक्ट के आई पे फोकस करते हो तो देखिए यहाँ पे तीन ऑप्शन आ रहे हैं। या तो ऑटो रख लीजिए जहाँ पे कैमरा जिसे डिटेक्ट करेगा वहाँ फोकस कर लेगा, या तो राइट या फिर लेफ्ट। आप इसको कस्टम करके भी सिलेक्ट कर सकते हो तो कैमरा उसी तरह से परफॉर्म करेगा सब्जेक्ट के राइट या लेफ्ट आई पे। अगला जो सेटिंग्स है यहाँ पे क्या है कि फेस और आई के फ्रेम के डिस्प्ले को ये शो करता है कि कैसा फ्रेम चाहिए आपको फेस और आई में। उसके बाद अगला जो फोकस का सेटिंग्स है ना, रजिस्टरी फेसेस प्रायोरिटी। प्रैक्टिकली मैंने अभी चीज़ को देखा नहीं है, कभी जब प्रैक्टिकल करेंगे तो नेक्स्ट टाइम आपको ज़रूर मैं दिखाऊंगा किस तरह से फेस प्रायोरिटी को ये रजिस्टर करता है। तो अभी फ़िलहाल इसी सेटिंग्स के बारे में हम बात करते हैं। फोकस से रिलेटेड दोस्तों और भी बहुत सारे वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूंगा फ्यूचर में। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना, और कोई अगर प्रॉब्लम होगा, कोई क्वेश्चन होगा तो कमेंट करके पूछ लेना, या फिर मुझे Instagram पे डीएम कर देना। साथ ही मुझे Instagram पे फॉलो भी कर लीजिए, जहाँ पे मैं कुछ ना कुछ टिप्स आपके साथ में शेयर करते रहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना ताकि कोई भी वीडियो आपसे दोस्तों मिस ना हो जाए। चलिए दोस्तों एक नए वीडियो में जल्दी आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए गुड बाय।